कुछ और तस्वीरें यहाँ पर इस वक्त दिखा रहा है ये तस्वीरें प्रधान मंत्री नरेंदर बोदी की डैनिश प्राइम मिनिस्टर के सरकारी आवास में जहां पर उनकी लौन में चहल कदमी करते हुए दिखाई पड़ रहा है निश्य तोर से दोनों निताओं की दर आ रहा है निश्य तोर से ये बेहत महत्पूर मौका होता है दोनों निताओं के बीच में आपसी समवाद के माध्यम से एक सहज समझ को आगे बढ़ाने को लेकर और ये तस्वीरें उसलिया से बेहत महत्पूर और ये अपने आप में बताती है हमने पहले भी कई वार ऐ जहां पर प्रधान मंत्री का जो राज की आवास है वहां से हमको ये तस्वीरें दिखाई पड़ रही है और दोनों निता सहजतापूर तरीके से आपसी समवाद करते हुए ये तस्वीरें अपने आप पे बेहत बेहत पूर क्योंकि कई बार ऐसे पहले मौके हमने देखे ह भारत में किसी राज प्रमुक के साथ में इस प्रकार की तस्वीर है या फिर जब वो कहीं विदेशी दोरे पे होते हैं तो इस प्रकार की एक सहज समवाद की सिती देखने को मिलती है कोई तीसरा व्यक्ति नहीं दोनों ने ता एक दूसरे के साथ में बात करते हैं तो आप में एक आधार तयार होता है, एक समझ तयार होती है और समझ के आधार पर आगे बढ़ने का मौका मिलता है। यह नई एक तरह से नया अध्याय है आप कह सकते हैं यह सिर्फ किमिस्ट्री नहीं है बलकि यह दोस्ती की एक नई अबारत लिखी जा रही है। यह कई मंचों पर उन्होंने भारत के लोगतंतर की ना सिर्फ तारीफ की है बलकि पीम मोदी बारत में जिस तरह से कदम उठाय हैं उसको आगे बढ़ा है। देखें जिन्मार्क उन देशों में हैं जिसमें पहली बार इसी देश के साथ ब्रीन स्ट्राटेजिक पार्टनर्शिप की है। बहुत महत्वपूर्ण ये संबाद और भारत को लेकर अगर निजी तोर पर डैनिश पीम के नजरिये से आप देखें तो उनकी बेटी साल 2019 में स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम पर भारत आई थी, करला आई थी और काफी खुश होकर लोटी थी, घतार पीम फ्रे अपी बार संबाद हुआ दोनों नेताओं के बीच, कोवीड के बाद अगर कोई फर्स पीडर जिसने इंडिया विजिट किया था तो बैनिश पीम थी, तो आप समझ सकते हैं कितना आत्मिय संबंध दोनों नेताओं के बीच है और जहे तार पर इस संबंध की वज़े से भ राश्प्रमखों के तौर पर जब वो एक सहच संबाद करते हैं ये कितना एक मददगार एक आधार तयार करता है उस थोस बातचीत के लिए जो अप से कुछ तेरवाद, सिष्ट मंडल इस तर के आधार पर होगी क्योंकि एक नेताओं की बीच की समझ देशों के दूसरे क की जो हित हैं उसके बारे में एक दूसरे के बारे में कंसर्स को समझना ये एक तरीके से मौका देता है आगे बढ़ने के लिए जमीन तयार करने के लिए बिलकुल और देखिए बहाम जानते हैं कि पीम मोदी किस हमबल बैगराउंड से आते हैं किस तरह से गरीबी में उनका संगर्शों में जीवन बीता और आज जो कुछ भी कर रहे हैं उसमें कहीं न गहीं जो समाज में सबसे निशले पाइदाद पर जो रेक्ती है उसमें आ जी एक टीचर थी तो निशित तोर पर ये दोनों ऐसे नेता हैं जो जमीनी जो समझते हैं उनको दूर करने का तरीका जानते हैं और शायद यही वज़ा है कि दोनों नेताओं के बीच इस तरह की एक जो बहतर केमिस्ट्री बनी है और निशित तोर पर लगातार दो हजार बीस में Green Strategic Partnership भारत के साथ हुआ था डिन्मार का उसके बाद साथ दो हजार इकीस में डैनिश पीम ने भारत विजिट किया था हम ने देखा कि किस तरह से अगले पांच वर्शों के लिए Screen Strategic Partnership को आगे बढ़ाया जाया उसमें क्या Short Term Long Term Goals हो जखते हैं उसको तैय किया गया ह और आगे ये जो एक इनफॉर्मल समवाद है ये दोनों निताओं के भी समवाद को समझ को तो आगे बढ़ाएगा है बलकि डाउन दर लाइन आप देखे तो जो पूरा तंत्र है कई तरह के मेकनिजम है उस मेकनिजम में भी एक नई जान फूकेगा और उनको एक तरह से य प्रेश्विक चुनोतियों का सामना करने के लिए तैयार करना होगा उस दूर्ष्टी को और भी मजबूत करना होगा तो ये एक बड़ा संदेश चाहेगा तो उसका बहुत जादा फाइदा मिलने वाला है आरेन सुधाकर जो हम तस्वीरों में देख पा रहे हैं खेली वही धूप और चारो और हरयाली और क्योंकि हम डेन्मार्क को एक ग्रीन पार्टर के तरीके से देखते हैं और ये महज एक सुखत सयोग ही हम कहेंगे कि संबबता डेन्मार्क की पधान मंतुरी ने जो परिधान धा से देखेंगे जहां पर ग्रीन कॉपरेशन में बढ़ते हुए सहयोग को हम देख पाएंगे जो बिल्कूर और अब देखें आरेंड एर्पोर्ट पे किस तरह से डैनिश पीम वो पहुंची उन्होंने पीम मोधी का स्वागत किया घर पर वो अपने आस्मेंट के साथ पती पर किसी आतीथी को बुलाते हैं तो आप कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं कि आतीथी के स्वागत में सम्मान में और शायद यही चीज़े हम इस वक्त देख रहे हैं और चाहे तोर पर इस समबाद का जो बहुत अधर हम जानते हैं कि अगर जब पर्यावरन की बात होती है वेश्विक चुनाथियों की इससे रिलेटेट बात होती है तो भारत की बात होती है प्यरे समझोते को जिस तरह से लेटर इस्पिरिट में भारत ने आगे बढ़ाया है जिस तरह से प्यम मोदी का कमिट्मेंट रिन्यूवल एनर्जी को लेकर है सिस्ट कमिट्मेंट ही है भारत ने दो हजार बाइस तक के जो रिन्यूवल एनर्जी के लक्षे को चाहे हासिल किया हो चाहे साल दो हजार तीस तक चालिस प्रीस्ती से ज़्यादा जो रिन्यूवल एनर्जी का जो कमिट्मेंट उजा एनर्जी सेक्यूरिटी में रहने वाला है तो एक बहुत महत के लिए नहीं नए भारत आत्मीर भारत के लिए नहीं है बलकि दुनिया को भी एक तरह से रास्ता दिखा रहा है ऊशाई यह बात देन्मार्क के लोग देन्मार्क के जो लीडर से इस बात को समझते हैं वो निशित तोर पर बहुत एहम मुलाकाद जाहे तरपर अभी जो बाचीत हो रही है तो मचे जरूर लगता है कि आद्धे पक्षियों संबंधों को लेकर बाचीत तो हुई रही होगी बलकि एक तरह से अब कैसे एक और नई चांद फूग सकते एक नई शुरुत पहले ही हो चुकी है लेकि उसकी रफ़तार और कैसे बढ़ाई जा सके उसमें और भी एलिमेंट्स कैसे जोड़े जा सके उसकी चर्चा हो रही होगी डिनमार्क भारत के पती उत्सक नजर आ रहा उसके साथ सायोग बढ़ाने को लेकर विवेक जी जी अब देखिए परसनल केमेस्टरी और विदेश की थी इनको साथ लाना ये मोदी साब ने काफी बार बहुत ही अच्छे से किया है आपको अगर याद होगा बराक अबामा लेकिन उस बात के अलावा एक परसनल केमिस्टरी जो है यहीं पर उसकी नीव रखी जाती है जो पीपल टूपल रिलेशन्स है यहां पर अगर लीडर्शिप में एक अच्छी पीपल टूपल डिलेशन्शिप की जहलक मिले तो बाकी पीपल टूपीपल डिलेशन्सिप यह बहुत आसान रहता है तो मेरे खहल से यह जो भारत की नीटी में खासकर दिखाया गया है कि । यह से एक बहुत ही चानललाइज वे यूए विदेश नीती और और जो पर्सनल केमिस्ट्री है ये एक इसको इसको साथ लाया है तो मेरे ख्याल से ये जो कम्मिनिकेशन जो हम तस्वीरे देख रहे हैं इससे ये पता चल रहा है कि बहुत ही बातें सरल है और जो अजंडा सीरिस अजंडा है उसके लिए एक डेलेगेशन अलरी हैं सब कुछ लाइंड अप है और लीडर्शिप अगर एक इसनेस दिखे लीडर्शिप दोनों तरफ की लीडर्शिप में तो ये दोनों देश के बालाकिल बहुत अपक्षिय नीटी के लिए बहुत ही अच्छी बात विवेक जी जिस बात का आपने जिक्र में किया कि हमने देखा कि ऐसी तस्वीर हमें पहले कई बार कई राश्परमुखों के साथ प्रधार मंत्री मोधी की देखिया आपको लगता कि उनके विदेश नीट का एक एहम हिस्से के तौर पे किस तरह से परसनल केमिस्ट्री एक झाल कि झाल?